MS Word 2016 के इस अध्याय में होम टैब में फॉन्ट ब्लॉक के अंतर्गत आज आप सीखेंगे Change case आप्शन का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपने कोई टेक्स्ट टाइप कर लिया है और टाइप करने के बाद आपको मैटर के सभी वर्ड्स कैपिटल लेटर्स में चाहिए या फिर आप चाहते हैं कि हर word का पहला लेटर कैपिटल हो या फिर सारे लेटर्स स्मॉल लेटर्स के रूप में नज़र आएँ, तो ऐसा करने के लिए हमें Change case आप्शन का उपयोग करना होगा। इसमें सबसे पहला ऑप्शन होता है Sentence case का, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट Word में पहले से ही सिलेक्टेड होता है। जैसे जब भी आप किसी सेंटेंस का पहला word टाइप करेंगे तो उस word का पहला लेटर ऑटोमेटिकली कैपिटल लेटर में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे हमने लिखा हेलो फ्रेंड्स, अब ये हमने हेलो में एच छोटा लिखा है, पर जैसे ही हम स्पेस देंगे अपने आप ये एच कैपिटल हो जाएगा। ये जैसे ही हमने स्पेस दी एच कैपिटल हो गया। ये अगले सेंटेंस में भी जैसे ही हमने स्पेस दिया हाउ लिखने के बाद तो हाउ का एच कैपिटल हो गया। अब अगर हमें किसी टेक्स्ट के सभी लेटर्स को स्मॉल लेटर में कन्वर्ट करना है तो उसे सिलेक्ट करके Change case आप्शन में जाएंगे और यहाँ से Lowercase ऑप्शन चुनेंगे। ये देखिए, ऑप्शन चुनते ही सिलेक्टेड मैटर के सारे वर्ड्स स्मॉल लेटर्स में कन्वर्ट हो गए। अगर हमें इसी मैटर के सभी लेटर्स को कैपिटल लेटर में कन्वर्ट करना है तो Change case में जाकर के Uppercase ऑप्शन चुनेंगे। अब ये देखिए, ये सारे के सारे लेटर्स कैपिटल लेटर्स में कन्वर्ट हो गए हैं। अब अगर हम चाहते हैं सिलेक्टेड मैटर में हर word का पहला लेटर कैपिटल हो तो हम Change case आप्शन में Capitalize Each Word ऑप्शन चुनेंगे। अब ये देखिए, पैराग्राफ में हर word का पहला लेटर कैपिटल लेटर्स में कन्वर्ट हो गया है। ऐसा हम प्रायः टाइटल्स में करते हैं। जैसे कि हमारा ये जो ऊपर टाइटल है उसके भी हर word को हम कैपिटल लेटर में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो Change case आप्शन में हम चुन लेंगे Capitalize Each Word ऑप्शन। अब ये देखिए, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं हर word का पहला लेटर कैपिटल है।
Change case option के अंतर्गत सबसे लास्ट जो सब ऑप्शन है वो है Toggle Case. अगर आप मैटर को सिलेक्ट करके Toggle Case ऑप्शन चुनते हैं तो आपके मैटर में आपने जो भी केस पहले चुना हुआ है उसको ये उल्टा कर देगा। उदाहरण के लिए टाइटल में हमने Capitalize Each Word केस का उपयोग किया है, जिसमें हर वर्ड का पहला लेटर कैपिटल है। इस पे हम अगर Toggle Case यूज करेंगे तो इसका उल्टा हो जाएगा, यानी हर वर्ड का पहला लेटर स्मॉल हो जाएगा और स्मॉल लेटर्स कैपिटल हो जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। अब ये जो नीचे सेंटेंसेस हैं, इनमें से एक सेंटेंस पर हमने Uppercase सब ऑप्शन का उपयोग कर लिया है, यानी ये सारे लेटर्स कैपिटल हो गए हैं, और दूसरे सेंटेंस पर हमने Lowercase यूज किया है, यानी ये सारे लेटर्स स्मॉल हो गए हैं। अब इन पर अगर हम Toggle Case यूज करेंगे तो इसका उल्टा हो जाएगा, Uppercase Lowercase में कन्वर्ट हो जाएगा और Lowercase Uppercase में। ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से आप Change case ऑप्शन का इस्तेमाल करके लेटर्स को कैपिटल में या स्मॉल में अलग-अलग स्टाइल में चेंज कर सकते हैं।
MS Word 2016 के इस अध्याय में होम टैब में फॉन्ट ब्लॉक के अंतर्गत आज आपने सीखा Change case ऑप्शन का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।